Hey guys welcome back to my channel कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस आज हम बात करेंगे स्मूथनिंग के बारे में। तो गाइस आपने मेरी स्मूथनिंग से रिलेटेड काफ़ी ज़्यादा वीडियोस देखी हैं, जिसमें मैंने स्मूथनिंग से रिलेटेड आपके साथ काफ़ी टॉपिक शेयर किए हैं कि स्मूथनिंग के बाद बाल खराब क्यों हो जाते हैं। काफ़ी मुझे कमेंट भी आते हैं कि हमने स्मूथनिंग करवाई हुई हमें सिक्स मंथ हो चुके हैं, हमें फाइव मंथ हो गया तो हमारे बाल खराब हो गए हैं। तो गाइज़ मुझे स्मूथनिंग करवाए हुए दो साल से भी ज़्यादा हो चुका है। तो आप मेरे बाल देख सकते हैं कि बिल्कुल स्मूथनिंग वाली लुक तो नहीं है बट मेरे बाल फिर भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है सिल्की है और इतना ज़्यादा मेरे बाल ख़राब नहीं हुए हैं। तो गाइज़ मैंने स्कॉच कॉफ की स्मूथनिंग करवाई है, काफ़ी लोग मुझसे पूछते हैं और शैम्पू मैं यूज़ करती हूँ मैट्रिक्स के प्रोडक्ट में। पहले वन ईयर तो मैंने मैट्रिक्स के प्रोडक्ट यूज़ किए हैं, अब मैं आयुष शैम्पू ही यूज़ करती हूँ। तो गाइज़ अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है, सबसे पहले तो आपको प्रोफेशनल प्रोडक्ट ही यूज़ करने हैं। इसके अलावा अपने बालों की अच्छी Care करनी है। ऑयलिंग को कभी भी स्किप मत कीजिए। अगर हम ऑयलिंग को स्किप कर देते हैं तो हमारे बाल बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं और हेयर फॉल की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो गाइज़ मैं अपने बालों की काफ़ी अच्छी Care करती हूँ, जिस वजह से मेरे बाल अभी भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, सिल्की है और हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी मुझे नहीं है। जिसमें Care में सबसे पहले आता है कि मैं अपने बालों पर ऑयलिंग टाइम पर करती हूँ। ऑयलिंग मैंने वीक में दो बार करनी ही करनी है। चाहे जब मैंने स्मूथनिंग का मेरे वन मंथ हुआ था तभी से मैंने ऑयलिंग करनी स्टार्ट कर दी थी और अभी तक मैं अपने बालों पर ऑयलिंग करती हूँ। और आप मेरे बाल देख सकते हैं कि मेरे बाल कितने अच्छे हैं। अभी भी मुझे स्मूथनिंग दोबारा करवाने की कोई भी ऐसी नीड नहीं है। तो गाइस सबसे पहले ना आप मेरे बालों की लेंथ देख सकते हैं कि स्मूथनिंग करवाने के दो साल बाद भी मेरे लेंथ पर कोई भी असर नहीं हुआ है। लेंथ बल्कि मेरी इंक्रीज़ ही हुई है और बाल आप देख सकते हैं बिल्कुल स्ट्रेट है। अभी तो मैंने हेयर वॉश भी नहीं किया है, हेयर वॉश किए मुझे काफ़ी दिन हो चुके हैं, फिर भी आप मेरे बाल देख सकते हैं कि कितने ज़्यादा हेल्दी लग रहे हैं, शाइन भी बालों में बरकरार है, बैंड बालों में पड़ा है तो ऑब्वियसली यार दो ढाई साल हो चुके हैं तो इतना सा तो पॉसिबल ही है। बट बाल हेयर फॉल की प्रॉब्लम मुझे बिल्कुल भी नहीं है। अभी भी मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा स्मूथ हैं, सिल्की हैं, सॉफ्ट हैं और हेयर फॉल भी बिल्कुल भी नहीं है। इसका कारण यही है कि मैंने अपने बालों की अच्छी Care की है। अच्छी Care से मेरा मतलब है कि मैंने काफ़ी ज़्यादा अपने बालों पर ऑयलिंग की है। जब मुझे स्मूथनिंग करवाए हुए वन मंथ हो चुका था उसके बाद ही मैंने ऑयलिंग करनी शुरू कर दी थी और ऑयलिंग मैं करती हूँ मस्टर्ड ऑयल के साथ। इसके अलावा मैं डाबर आंवला ऑयल भी यूज़ करती हूँ। मस्टर्ड ऑयल मेरा ऑल टाइम फेवरेट ऑयल है। तो देखिए मस्टर्ड ऑयल से ही मैं ऑयलिंग कर रही हूँ। ईज़िली आपको अपनी किचन में ये वाला ऑयल मिल जाएगा और कोई भी इस ऑयल का नुकसान नहीं है। अगर आपको ऑयलिंग करना अच्छा नहीं लगता है तो दो चार घंटे के लिए ऑयलिंग कीजिए, उसके बाद हेयर वॉश कर लीजिए। बट मैं तो रेगुलर ऑयलिंग करके रखती हूँ। जब कभी मुझे कहीं जाना हो या फिर मुझे वीडियो शूट करनी हो तो मैं हेयर वॉश करती हूँ अपनी वीडियो बनाकर, फिर मैं रात में ऑयलिंग कर लेती हूँ।
इस वजह से ही बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, बालों पर कोई असर नहीं हुआ है। नहीं तो स्मूथनिंग करवाने के बाद बालों बालों की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। मुझे इतने ज़्यादा कमेंट आते हैं कि हमने स्मूथनिंग करवाई है, हमारे बाल बिल्कुल ख़राब हो गए हैं, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होने लग गया है। इसका कारण यही है कि हम स्मूथनिंग करवाने के बाद ये सोच लेते हैं कि हमें ऑयलिंग नहीं करनी है, हमें बालों को फोल्ड नहीं करना है, ब्रेड नहीं बनानी है। तो गाइज़ ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने स्कॉच कॉफ की स्मूथनिंग करवाई है और वन मंथ के बाद मैंने ऑयलिंग भी स्टार्ट कर दी थी, मैंने ब्रेड भी बनानी स्टार्ट कर दी थी, पोनी भी मैं बनाती थी और मतलब ऑयलिंग मैं टाइम पर करती थी। प्रोफेशनल प्रोडक्ट मैंने एक डेढ़ साल यूज़ की हैं, उसके बाद मैंने आयुर शैम्पू ही यूज़ करना शुरू कर दिया है। तो देखिए ऑयलिंग करने के बाद ना मैं इस तरह से बन बना लेती हूँ, किसी टाइम मैं ब्रेड भी बना लेती हूँ। इसके कुछ देर बाद ही मैंने हेयर वॉश कर लिया था, तो आप भी ये सब ज़रूर फॉलो करें।
गाइज अगर आपने भी स्मूथनिंग करवाई है तो सबसे पहले तो आपको अपनी बालों की केयर करनी है, ऑयलिंग टाइम पर करनी है, प्रोफेशनल प्रोडक्ट यूज करने हैं। जैसे कि मैंने अपनी वीडियोस में बताया कि अपने बालों को बहुत ज्यादा टाइट नहीं बांधना है। जब आपको स्मूथनिंग करवाए हुए छह से आठ महीने हो जाते हैं या फिर तीन महीने भी हो जाते हैं, तब आप अपने बालों की अच्छी केयर करनी स्टार्ट कर दें। टाइम पर ऑयलिंग करें, बालों को कवर करके भी रखें, ब्रेड भी बना सकते हैं, तो आपके बालों को कुछ भी नहीं होगा, कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो मुझे दो साल हो चुके हैं, दो साल के बाद भी मेरे बाल काफी ज्यादा अच्छे हैं। होप गाइज आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज मिलूंगी मैं आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय।